जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका हमारे चैनल iti brains पे। तो साथियों, आज के वीडियो में हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिस के रिगार्डिंग बात करने वाले हैं, जो कि dgt का मेल आया हुआ है, ईमेल आया हुआ है, वो मैं आपको दिखाने जा रहा हूं। जो रिजल्ट्स जो अभी आप लोग देख रहे हैं एनसीवीटी पोर्टल पे, हालांकि साइट अभी जो है बंद है, जहां की जो है आप अपना रिजल्ट नहीं देख पाइएगा, बट क्या वाकई में रिजल्ट जारी हुआ है, इसके बारे में dgt ने इस ईमेल में क्या कहा है, इसको मैं आपको बताने वाला हूं। दूसरी बात कि जो रिजल्ट में जो कमियां हैं या जो जो गड़बड़ी है उसके बारे में क्या कहा है dgt ने, वो भी मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ इस मेल के माध्यम से। और थर्ड सबसे इंपॉर्टेंट, जो बच्चे कुछ नंबर के लिए फेल हो गए हैं तो क्या ग्रेस मार्क्स क्या इस बार दिया जाएगा, इन सभी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। तो बिल्कुल कृपया करके एक सेकंड भी आप स्किप नहीं कीजिएगा इस वीडियो को, इसलिए क्योंकि यहाँ पे हर एक चीज़ के बारे में dgt ने मेल किया हुआ है और आप सामने भी देख रहे हैं मेल का कॉपी मैं खोल के रखा हूँ। चलिए बात कर लेते हैं। सबसे पहले जो यहाँ पे लिखा गया, कहाँ से आया है मेल देख लीजिए, डॉक्टर एम जया प्रकाशन, जो कि director IT and TT dgt, देख पा रहे हैं डॉक्टर एम जया प्रकाशन, आप ऐसे सर्च भी कर सकते हैं नेट पे। चलिए अब यहाँ पे देख लीजिए, सबसे पहले तो दिया गया है कि जो उनतीस और जो है छब्बीस तारीख, छब्बीस से उनतीस तारीख के बीच जो है एपीआई डाटा ट्रांसफ़र करने की बात कही गई है, जो कि 2021-22 सेशन और 2021-23 सेशन के लिए दिया गया है। इसके रिगार्डिंग मैंने वीडियो दे रखा था और आप लोग बहुत बच्चे देखे भी हैं, ठीक है। तो इसमें लेफ्ट ओवर कैंडिडेट जिनका कि एग्जाम छूट गया था उनका सात और आठ तारीख को लिया जाएगा एग्जामिनेशन, उसके बारे में यहाँ पे जिक्र किया गया और यहाँ पीडीएफ डाल डाल दिया गया, उसके बारे में यहाँ पे लिख दिया गया। यही पीडीएफ जो है मैं आपको दिखाया भी था और वीडियो बना के आपको बताया था। चलिए अब बात कर लेते हैं कि एआईटीटी जो 2022 एग्जामिनेशन जो कि अगस्त महीने में हुआ है, जो कि आपका फर्स्ट ईयर कैंडिडेट और सेकेंड ईयर कैंडिडेट के जो रिजल्ट्स के बारे में यहाँ बात किया गया है कि देखिए यहाँ पे बहुत सारे बच्चे पैनिक थे कि नहीं कोई रिजल्ट देख पाएँ, कोई रिजल्ट नहीं देख पाएँ, और जो रिजल्ट देखे हैं उसमें भी उनको जो है क्या हो रहा है कि रिजल्ट भी इनकम्प्लीट सा है, वहाँ पे सभी बातें क्लियर ढंग से दी नहीं गई है। डब्ल्यू सी एस और ई डी का पेपर जो है उसका भी वहाँ पे मार्क्स दिखाया जा रहा है पचास पचास, सात सौ नंबर का दिखाया। तो उसके रिगार्डिंग देखिए यहाँ पे दिया गया है कि रिजल्ट जो है अभी आप लोगों के जो है सात सितंबर को जारी किया जाएगा, ठीक है। जो रिजल्ट मैंने ऐसा वीडियो भी आज दिया था दोपहर के टाइम में, बोला भी था कि आप लोग के रिजल्ट नौ से बारह के बीच आएगा, बट यहाँ पे थोड़ा सा अर्ली है, सात तारीख को कहा जा रहा है कि रिजल्ट आप लोग के दे दिए जाएंगे सात सितंबर को, सात सितंबर या उसके बाद आएगा रिजल्ट, ठीक है, सभी का जिनका भी नहीं आया। अब देखिए यहाँ पे दिया गया है ग्रेस मार्क्स रिलेटेड भी बात कहा गया है, कहा गया है देखिए, we are also working on awarding the grace marks for the training of A I T दो हज़ार बाईस to increase the pass rate above eighty percent. मतलब कहा गया है कि जो रिजल्ट जो आप लोगों के जो जारी किए जाएंगे उसमें ऐसा, ऐसा देखा जाएगा कि बच्चों को जो है मैक्सिमम पास कर दिया जाए, मतलब कि passing ratio all over India में जो है 80% एंड एबव हो, इसके लिए ग्रेसिंग का भी, ग्रेस मार्क्स देने की भी व्यवस्था चल रही है। उस पर अभी काम क्या हो रहा है, चल रहा है कि ग्रेस मार्क्स, जैसे कि अभी कोई बच्चा मान लीजिए 32 नंबर ला करके फेल है, ऐसी स्थिति में उसको ग्रेस मार्क्स मिल जाए, ऐसा काम चल रहा है। हालांकि dgt जो है ग्रेस मार्क्स का सिस्टम उठा चुकी है बहुत पहले ही, अब मैं बहुत बच्चों को बोला भी हूँ, बट यहाँ पे इस तरह का मेल आज के टाइम मतलब आज के ही डेट में आया हुआ है, जहाँ की ग्रेस मार्क्स की बात कही रही, कही जा रही है। तो मान लीजिए जिनका 30 नंबर होगा और 33 मार्क्स से वो फेल हो जा रहे हैं, या फिर एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में 17 नंबर लाना था और मान लीजिए 5 नंबर 4 नंबर के लिए फेल कर रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में उन्हें पास कर दिया जाएगा। अब ऐसा लग रहा है क्योंकि मेल में साफ-साफ लिखा गया है। अगर इ-, मैं, मैं बात करूँ ट्रेड थ्योरी का तो एट-, अप्रो-, अ, कम से कम 7 नंबर, 6 नंबर, 8 नंबर तक, इतना 7 नंबर तक ग्रेस मार्क्स मिल सकता है, ठीक है। बट बोलिएगा कि मेरा 10 नंबर है और हमको ग्रेस मार्क्स दे करके 33 कर दो, तो ऐसा नहीं होगा। ग्रेस मार्क्स में एक लिमिटेशन होता है, वैल्यू, जो कि पिछले बार, बार भी आप लोग देखे थे। तो ऐसा काम चल रहा है, तो बहुत खुशी की बात है, काम चल रहा है। और इसका जो है जल्दी कुछ अपडेट्स भी आएगा पीडीएफ के फॉर्म में, आप लोग को जो, जो भी अपडेट्स आएगा चैनल पर बता देंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, बस आप लोग से यही कहता हूँ, चैनल पे सब्स-, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिएगा। चलिए अब यहाँ पे देख लीजिए कुछ र्यूमर्स की भी बात कही गई है। र्यूमर इन द सेंस क्या है भाई कि देखिए yesterday some rumours have been created that results are declared. कहा जा रहा है कि कुछ इस तरह से, अ, भ्रम फैलाया गया कि रिजल्ट्स जो है पब्लिश हो चुके हैं। ये मेल में कहा गया कि कोई ये जो रिजल्ट आया वो सही बात नहीं है, ये मतलब कि र्यूमर है, एक प्रकार से जो है अफवाह फैलाया गया है कि, अ, रिजल्ट आ गया। बट आगे देखिए कहा गया है रॉन्ग इन्फो, मतलब ये गलत इन्फॉर्मेशन दिया गया, ठीक। Some dummy data has been tested for portal testing, portal checking, this is not actual result, info, uh, inform the trainees not to spread rumours. कहा जा रहा है ये प्रिंसिपल को, जित जो भी आई टी आईज हैं उनके प्रिंसिपल को लिखा गया है कि आप जो है ट्रेनीज को ये बताइए कि रिजल्ट अभी जारी नहीं हुआ है, वो जो है कुछ अफवाह फैलाए जा रहे हैं बच्चों के द्वारा या फिर कोई भी कहीं से भी। तो अभी बस टेस्टिंग का काम हुआ था, पोर्टल में जो रिजल्ट आए थे ना, हाँ, देखिए पोर्टल पर रिजल्ट आया था, हमने भी अपडेट दिया, वो बिल्कुल सही बात है। बट dgt का ऐसा कहना है कि वो डमी है, मतलब कि वो सैंपल के रूप, रूप में उसको टेस्टिंग के पर्पस से रिजल्ट को पब्लिश किया गया था। बट ये भी आप लोग जान लीजिए, ये बात यहाँ लिखा जा रहा है, ठीक है, ये मेल में, बट आप लोग ये ध्यान जरूर रखिएगा जिनका नंबर जो अभी देख लिए हैं उतना ही नंबर उनको मिलेगा। ये बात भी ध्यान रखिएगा कि आप सीबीटी में अगर 32 नंबर आप स्कोर किए हैं 100 में तो आपका 32 ही रहेगा, बट ग्रेस मार्क्स अगर जुड़ता है तो फिर आपका 33 दे के आपको पास कर दिया जाएगा, एक नंबर डाल के आपको पास कर दिया जाएगा, ठीक है, ये बात जरूर है। तो ग्रेस का यहाँ कंफर्मेशन हो गया कि ग्रेस आप लोग को मिलने वाला है। दूसरी बात कि एक्चुअल रिजल्ट जो है फाइनल रिजल्ट, इसका कह सकते हैं फाइनल ये जो था डमी रिजल्ट था, फाइनल रिजल्ट आपको 7 सितंबर या उसके बाद देखने को मिल जाएगा, ठीक है। बस इतना ही चीज़ यहाँ पे है। और, अ, स-, पोर्टल पे भी काम चल रहा है, साइट आप लोग ओपन कीजिए ना कीजिए कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। साइट जो है website N C V T M I S का पोर्टल 7 तारीख के बाद से आप लोग ओपन कीजिएगा, वहाँ पे आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा, जो कि ऑफिशियल न्यूज ऑफिशियल डाटा में यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे।
तो कैसा लगा वीडियो आप लोग जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और कितने बच्चे हैं ऐसे हैं जो कि रिजल्ट देखे थे और उनका एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर के लिए फेल कर गए हैं, कमेंट्स में जरूर मुझे बताइए, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आज का जानकारी जो है बहुत ही आपको यूजफुल लगा होगा और ऐसे सभी कैंडिडेट्स जिनको ग्रेस मार्क्स आ रहे थे उनके लिए बहुत गुड न्यूज़ है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो बहुत पसंद आएगा आप लोग को। वीडियो को प्यार दीजिएगा, दोस्तों तक वीडियो को शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो धन्यवाद आप सभी का हमारे साथ जुड़े रहने के लिए।